स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel BJ education में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है Uttarakhand में काफ़ी नदियाँ पाई जाती है, ठीक है। जैसे काफ़ी नदी तंत्र है जिनमें से है काली शारदा नदी तंत्र, या फिर आप अलकनंदा नदी तंत्र को लीजिए, यमुना नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र, भागीरथी नदी तंत्र, नया रूप तंत्र। वैसे ही क्या बोलते हैं आपकी छोटी-छोटी नदियाँ भी है जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे और ये पेपर में काफ़ी बार पूछा भी जाता है, तो इसलिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। तो पहली नदी है हमारी पश्चिमी रामगंगा, जिसको रथ वाहिनी भी कहा जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में है कि गंगा तंत्र से पूर्व, जो गंगा तंत्र है उससे पूर्व यह नदी पौड़ी, चमोली तथा अल्मोड़ा में फैले दूधातोली श्रेणी, जो दूधातोली श्रेणी है, ठीक है, जिसको Uttarakhand का पामीर भी कहा जाता है। तो गंगा तंत्र से पूर्व यह नदी पौड़ी, चमोली तथा अल्मोड़ा में फैले दूधातोली श्रेणी के पूर्वी ढाल से निकलती है, ठीक हो गया। चमोली, अल्मोड़ा तथा पौड़ी में 155 किलोमीटर बहने के बाद, तो इसकी कितनी है लंबाई, 155 किलोमीटर बहने के बाद यह राज्य से बाहर पौड़ी के कालागढ़, जो पौड़ी में कालागढ़ जगह है वहाँ से राज्य से बाहर निकल जाती है और उत्तर प्रदेश में कन्नौज के पास गंगा में मिल जाती है, ठीक है। जो उत्तर प्रदेश में कन्नौज है वहाँ गंगा में मिल जाती है। कौन सी नदी? पश्चिमी रामगंगा। तो यहाँ से आपका हो गया कि कहाँ से निकलती है पूछेगा तो दूधातोली श्रेणी हो गया, और कितनी लंबाई है पश्चिमी रामगंगा की तो 155 किलोमीटर, और कहाँ गंगा से मिलती है तो वो उत्तर प्रदेश के कन्नौज से। और पश्चिमी रामगंगा की कभी-कभी सहायक नदियाँ पूछ लेता है तो वो हो गई बिरमस, गागस, बीनो, ठीक है। दूसरी नदी है आपकी दाबका नदी, ठीक है। कोसी के ठीक पूर्व में प्रवाहित, जो कोसी नदी है उसके ठीक पूर्व में प्रवाहित यह नदी नैनीताल के गर्म पानी नामक स्थान, स्थान के पश्चिम से निकलकर, तो ये नैनीताल के गर्म पानी से निकलती है, पश्चिमी स्थान से निकलकर नैनीताल व उधम सिंह में बहते हुए, नैनीताल और उधम सिंह में बहते हुए बाजपुर के पास राज्य से बाहर हो जाती है। कहाँ से? उधम सिंह नगर में जो बाजपुर है वहाँ से बाहर हो जाती है, ठीक है। अगली नदी है बाकरा नदी, ठीक है। दाबका नदी के समांतर बहती है। किसके? दाबका नदी के समांतर बहती है। उद्गम कहाँ है? नैनीताल। खानपुर उधम सिंह नगर से राज्य से बाहर हो जाती है, ठीक है। जो खानपुर जगह है उधम सिंह नगर में, वहाँ से वो उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। अगली नदी है कोसी या कोसिला नदी, ठीक है।
इसके बारे में यह नदी कौसानी बागेश्वर के धारपानी धार से निकलती। तो कौसी, कोसी नदी कहाँ से निकलती है? कौसानी से निकलती है, बागेश्वर के धारपानी धार से, ठीक है। रामगंगा के पूर्व व समांतर, रामगंगा के पूर्व और समांतर अल्मोड़ा, नैनीताल व उधम सिंह नगर में एक सौ अड़सठ किलोमीटर बहने के बाद, तो कोसी नदी की लंबाई कितनी हो गई? एक सौ अड़सठ किलोमीटर बहने के बाद सुल्तानपुर स्थान पर राज्य से बाहर हो जाती है। सुल्तानपुर कहाँ पड़ता है? उधम सिंह नगर में, ठीक है। तो वहाँ से अब इससे ये क्वेश्चन बन गया कि कोसी का उद्गम स्थल धारपानी धार हो गया, कोसी किस डिस्ट्रिक्ट में, किस डिस्ट्रिक्ट से निकलती है, तो वो होगी बागेश्वर आपकी। कोसी नदी की लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर, किस स्थान से वो यहाँ आपका Uttarakhand से बाहर निकल जाती, तो वो सुल्तानपुर से हो गया। कुमाऊं में इसकी घाटी को क्या कहते हैं? धान का कटोरा। और कोसी नदी की सहायक नदियाँ, तो ये हो गई देवगाड़, मिनोलगाड़, सुमालीगाड़, ठीक है। अगली नदी है गौला गार्गी नदी, ठीक है। इसके पॉइंट हो गए, बाकरा नदी के पूर्व व समांतर बहती है। जो बाकरा नदी है उसके पूर्व और समांतर बहती है गौला नदी। गौला नदी के समीप कौन सा शहर बसा है? ये काफ़ी बार पूछा गया है, तो वो बसा है हल्द्वानी, ठीक है। उद्गम स्थल कहाँ है इसका? इसका है नैनीताल के पहाड़ पानी में से निकलती है ये नदी। नैनीताल व उधम सिंह नगर में 102 किलोमीटर बहने के बाद किच्छा उधम सिंह नगर में बहते हुए राज्य से बाहर हो जाती है, ठीक है। तो इसकी लंबाई हो गई 102 किलोमीटर और किच्छा से ये राज्य से बाहर हो जाती है, ठीक है। अगला है देहुआ नदी। गौला नदी के पूर्व और समांतर बहने वाली यह नदी भी नैनीताल से निकलती है, उधम सिंह नगर में बहते हुए राज्य से बाहर हो जाती है, ठीक है। आज का अंतिम है नंधौर नदी। नैनीताल के चोरगलिया के पास देहुआ नदी से निकलकर, ठीक है, देहुआ नदी से निकलती है और यह नदी नानक सागर बॉर्डर में समाहित हो जाती है। जो नानक मत्ता बोलो या फिर नानक सागर बोलो, उस, उस बॉर्डर में क्या हो जाती है? समाहित हो जाती है, ठीक है। आज के लिए इतना ही था दोस्तों। चैनल में पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।